Welcome dear student, the computer diary YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए computer का एक ऐसा टॉपिक लेके आए हैं जो आपके कोई भी कंपटीशन का टेस्ट ही नहीं, बल्कि कोई भी अगर आप computer का कोर्स कर रहे हैं कहीं भी कोई भी कैसा भी, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। ओके, तो आज का हमारा टॉपिक है computer language और translator के ऊपर। ठीक है, तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं computer लैंग्वेजेस क्या होती हैं, लैंग्वेज होती क्या है और उसके कितने टाइप होते हैं। ठीक है, और बात करेंगे translator क्या कॉन्सेप्ट होता है और कितने टाइप के होते हैं, तो इनके ऊपर पूरी डिटेल हमारी जाने वाली है। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है, सबसे पहले computer language. Computer language, computer language से पहले हम ये समझ लें कि लैंग्वेज क्या होती है। लैंग्वेज एक भाषा, ठीक है, जिसके माध्यम से हम अपने विचार, आइडियाज आपस में इंटरचेंज करते हैं। मान लीजिए एक ह्यूमन दूसरे ह्यूमन से बातचीत करता है, अपने आइडिया शेयर करता है, किससे? लैंग्वेज से, भाषा से। तो ऐसे ही एक computer है और हम हैं, हमें भी computer के साथ तालमेल बिठाना है, हमें computer से काम लेना है, तो एक लैंग्वेज से ही बोलेंगे ना, उसको लिख के देंगे, बोलेंगे, कुछ भी करेंगे, तो कोई लैंग्वेज उसको भी आनी चाहिए और हमें भी आनी चाहिए, सेम लैंग्वेज, ठीक है, जिससे कि हम उससे काम ले सकें। तो computer language क्या होगा, वैसे लैंग्वेज एक भाषा है, भाषा ह्यूमन बीइंग के बीच में जो कम्युनिकेशन को मेंटेन करती है, बट computer और यूजर के बीच में जो इंटरेक्शन है, जो उन दोनों के बीच में जो तालमेल बिठाता है, वो मीडियम क्या है आपका, computer language, जिसके माध्यम से हम computer से इंटरेक्ट कर सकते हैं और computer से कोई भी काम ले सकते हैं। ठीक है, तो computer language क्या है? Computer language is use to communicate with computer, मतलब computer से हमें कम्युनिकेशन करना है। क्यों करना है? computer से हमें काम लेना है, ठीक है, इसलिए हमें उससे कम्युनिकेट करने का मीडियम है computer language. Computer language is a medium to interaction between user and computer, मतलब एक ऐसा माध्यम जिससे यूजर और computer आपस में इंटरेक्शन करते हैं। ठीक है, through computer language user can communicate with computer for any task. किसी भी काम को करने के लिए, करवाने के लिए computer से, computer language के माध्यम से ही उससे वो, अ, कम्युनिकेट कर सकता है, उससे तालमेल बिठा सकता है। तो सीधी सी बात एक निकल के सामने यही आती है, computer language एक ऐसा मीडियम है जिसके माध्यम से यूजर computer से इंटरेक्ट करता है और उससे कोई काम ले सकता है। तो अब बात आती है computer में जो लैंग्वेज है वो कितने टाइप की होती है। तो ये हमारा मेन मोटो रहेगा आज का डिस्कशन का कि computer की जो लैंग्वेज है वो कितने टाइप की होती हैं। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें बेसिक, तो computer की जो लैंग्वेज है वो दो प्रकार की होती है। एक होता है हाई लेवल लैंग्वेज, एक होता है low level language. High level language, low level language. Low level के अंदर दो कैटेगरी आती हैं, बाइनरी लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज। अब इनकी हम डिटेल करने वाले हैं, ये क्या है।
देखिए, हम लोग जैसे एक एग्जांपल लेके चलते हैं, हम लोग किसी से बात करते हैं, ठीक है। मान लीजिए एक पर्सन है, आप हो, ठीक है, आपको मान लीजिए इंग्लिश आती है और मुझे हिंदी आती है, ठीक है, तो हम बात नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप बोलोगे इंग्लिश में, मुझे इंग्लिश आती नहीं, मुझे हिंदी आती है, तो मैं आपसे इंटरेक्शन, आप मेरे से इंटरेक्ट नहीं कर सकते। या तो आपको हिंदी सीखनी पड़ेगी मुझसे बात करने के लिए, या मुझे आपसे बात करने के लिए इंग्लिश सीखनी पड़ेगी। ऐसा है, ऐसा ही computer के साथ है। computer की अपनी लैंग्वेज होती है, हम लोग computer को यूज करते हैं, हमारी अपनी लैंग्वेज अलग होती है। अब हमें कौन सी लैंग्वेज सीखनी होगी? computer की, क्योंकि computer से हमें काम लेना है, ठीक है। अब हमारी एक एग्जांपल और देता हूँ आपको छोटा सा। अब हमारी लैंग्वेज जैसे कि हिंदी है और आपकी मान लीजिए इंग्लिश है, तो आपने इंग्लिश में मुझे कुछ बोला, ठीक है, तो मैंने सुन लिया इंग्लिश में, और मुझे थोड़ी बहुत मान लीजिए इंग्लिश आती है, तो इंग्लिश को सुन के, बट मेरी बेस लैंग्वेज कौन सी है? हिंदी, जिस मुझे जो आती है ढंग से, ठीक है, तो हिंदी मेरी बेस है, तो मैं इंग्लिश को ट्रांसलेट कर लूँगा किसमें? हिंदी में, और काम मेरा कैलकुलेशन मेरी सारी किस में करूंगा? हिंदी में ही करूंगा, और फिर वापस इंग्लिश में कन्वर्ट, जैसा भी जितना भी कन्वर्जन होगा वो आपको वापस बैक कर दूंगा। तो ऐसे ही computer के साथ होता है। computer पे जब भी हम काम करते हैं, हम अपनी लैंग्वेज में लिखते हैं, उसमें टाइप करते हैं, ठीक है, computer को डाटा अंदर चला जाता है, computer उसको हमारी वाली लैंग्वेज को अपनी लैंग्वेज में बदलता है, फिर उसमें कैलकुलेशन करता है, फिर वापस अपनी हमारी लैंग्वेज में बदल के हमें दे देता है। ऐसा कुछ होता है। तो वैसे देखा जाए तो computer की दो लैंग्वेज हैं, हाई लेवल लैंग्वेज और low level language. Low level उसकी अपनी लैंग्वेज होती हैं जिसमें वो काम कर सकता है, हाई वो हैं जो हमारे लिए बनाई गई हैं। हम लोग इंग्लिश में ज़्यादा काम करके खुश हैं, ठीक है, तो हम लिखते हैं, टाइप करते हैं, तो वो लैंग्वेज computer को कम समझ में आती है, वो उसको सिर्फ चेंज कर सकता है। किस में कर सकता है? अपनी खुद की लैंग्वेज में, फिर वो वर्किंग खुद में भी करेगा। तो उसकी खुद की जो computer की लैंग्वेज होती है वो कौन सी आपकी? लो लेवल लैंग्वेज। और जो हम लोग यूज करते होते हैं computer को राइट करके देने में इंस्ट्रक्शन, वो कौन सी होती है? High level language. तो basically there are two types of language in computer, high level language जो हमारे से इंटरेक्शन करने के लिए वो यूज करता है, और लो लेवल लैंग्वेज computer की अपनी खुद की लैंग्वेज जिसमें वो वर्किंग करता है। वैसे हम बेस से बताते हैं आपको बाइनरी लैंग्वेज। computer में सबसे पहले जिस लैंग्वेज में computer काम करता है वो कौन सी लैंग्वेज होती है? बाइनरी लैंग्वेज, जिसको हम जीरो वन लैंग्वेज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बाइनरी लैंग्वेज, machine language या जीरो वन लैंग्वेज बोलते हैं। क्लियर? अब जो ये लैंग्वेज होती है इसमें सारा इनपुट और प्रोसेसिंग आउटपुट computer की जीरो वन में ही होती है। हम जीरो वन में लिखते हैं, जीरो वन में कैलकुलेशन, जीरो वन में आउटपुट। तो वो लैंग्वेज जो थी आपकी कौन सी लैंग्वेज थी? बाइनरी लैंग्वेज या machine language भी बोलते हैं इसको। अब उसके बाद क्या था, जो बाइनरी लैंग्वेज थी वो बड़ी कॉम्प्लेक्स थी, क्योंकि जीरो वन में सब कुछ याद रखना और आउटपुट भी जीरो वन में आना, जीरो वन कितनी का इजी होता है आपको पता है, आप नहीं समझ सकते, जीरो वन में लिखा है तो कितना समझ पाएंगे आप। तो ये लैंग्वेज काफ़ी डिफिकल्ट थी बाइनरी लैंग्वेज, क्योंकि जीरो वन में सारा कोड होता था। इसलिए एक नई लैंग्वेज डिजाइन की गई, कौन सी? Assembly language.
जिसमें कुछ इंग्लिश के कोड आ गए, अल्फा न्यूमेरिक कोड आ गए, ठीक है, जिससे हमारे लिए आसान हो गई वो, ठीक है। हम किस में लिखने लग गए, असेंबली में, कुछ कोड आ गए इंग्लिश के, तो वो कौन सी लैंग्वेज थी, असेंबली लैंग्वेज। बट उस समय काम तो computer किस में करता था, बाइनरी में ही। हम असेंबली में लिख देते थे, पर वो क्या करता था, असेंबली को चेंज कर लेता है computer, किस, सॉरी बाइनरी, सॉरी हाँ, असेंबली में हम लिखेंगे तो असेंबली को किस में चेंज करता है, बाइनरी में, और कैलकुलेशन बाइनरी में ही करनी है, क्योंकि उसकी अपनी खुद की लैंग्वेज कौन सी है, बाइनरी लैंग्वेज। अब जो ये दोनों लैंग्वेज हैं, कौन सी, बाइनरी और असेंबली, ये लो लेवल लैंग्वेज के अंदर आती है, ये computer की अपनी लैंग्वेज होती है, ठीक है। लो लेवल क्यों बोली जाती है, क्योंकि ये जो है computer द्वारा अंडरस्टैंडेबल है, जीरो वन है, कोड ज़्यादा है इसके अंदर, ठीक है, कोडिंग में सारा काम होता है, जीरो वन जीरो वन या कुछ इंग्लिश के word आ गए ऐसा कुछ, तो वो कॉम्प्लेक्सिटी है, वो हार्डवेयर लेवल की कोडिंग होती है, तो वो लो लेवल की मानी गई है। फिर हमारे लिए बनाई गई कौन सी लैंग्वेज, हाई लेवल लैंग्वेज, कि हम ईजिली computer को यूज कर पाए। हम सीधी इंग्लिश लिखेंगे पर computer उसको कैलकुलेट भी करेगा, कैसे, पहले वो उसको चेंज कर लेगा, किसमें, बाइनरी में। क्लियर। तो कहने की बात ये है, computer में दो लैंग्वेज है, एक तो उसकी काम करने की लैंग्वेज, एक उसको हमसे इंटरेक्ट करने की लैंग्वेज। तो दो लैंग्वेज होगी ना, हाई में वो हमसे डाटा लेता है, बाइनरी में चेंज करके कैलकुलेशन करके वापिस हाई में चेंज करके हमें दे देता है। तो इसकी एक तो होगी समझने के लिए और एक होगी कैलकुलेशन करने के लिए, तो लैंग्वेज उसमें दोनों ही हैं। क्लियर, कौन सी, हाई और लो। लो में दो कैटेगरी बताई मैंने आपको, बाइनरी और असेंबली। सबसे पहले कौन सी, बाइनरी, फिर कौन सी आई, असेंबली, फिर इंग्लिश, टोटली हम इंग्लिश में टाइप करने लगे, काम करने लगे, वो कौन सी लैंग्वेज है आपकी, हाई लेवल लैंग्वेज। क्लियर। तो there are two types of computer language, high level, low level. Low level further divided into two parts, binary level, binary language या machine language और आपकी असेंबली लैंग्वेज। अब इनके बारे में थोड़ी और डिटेल हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बाइनरी लैंग्वेज की अगर हम बात करें, ठीक है, बाइनरी लैंग्वेज, machine language या जीरो वन लैंग्वेज के नाम से इसको जाना जाता है। लो लेवल कैटेगरी के अंदर ये आपकी बाइनरी लैंग्वेज आती है। तो low level language mean binary language is only language which can be understood by the computer. Clear, जिस लैंग्वेज को computer डायरेक्टली समझ सकता है वो कौन सी लैंग्वेज है, बाइनरी लैंग्वेज है। बाकी को वो समझता जरूर है पर डायरेक्टली नहीं। क्लियर, डायरेक्टली एक ही लैंग्वेज है जिसको computer समझ सकता है, वो कौन सी लैंग्वेज है आपकी, बाइनरी लैंग्वेज। ठीक है, उसके बाद also known, uh, sorry, low level language also known as zero one machine language. All the instruction of the machine language are written in the form of binary number. Machine language में जितना भी डाटा या इंस्ट्रक्शन लिखी जाएंगी वो किस में लिखी जाएगी, जीरो वन फॉर्मेट के अंदर। जो भी लिखेंगे zero one zero one one zero, इस फॉर्मेट में सारा काम होता है machine language या बाइनरी लैंग्वेज के अंदर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट लैंग्वेज आती है कौन सी आपकी, असेंबली लैंग्वेज। असेंबली लैंग्वेज की बात करें, assembly language is that language in which Write the alpha numeric code for the instruction. इसमें इंस्ट्रक्शन लिखने के लिए कुछ अल्फा न्यूमेरिक कोड हम लिखने लग गए, ठीक है। जीरो वन से छुटकारा मिला क्योंकि बाइनरी में तो जीरो वन ही लिखना पड़ता था हमें भी, ठीक है। तो हमें जीरो वन में याद रखना बड़ा कॉम्प्लेक्स था, इसलिए नई लैंग्वेज बनाई गई कौन सी, असेंबली, जिसमें कुछ कोड आ गए, इंग्लिश के कोड हम लिखने लग गए, जिससे कि थोड़ा हमारे लिए आसान हो गया कि जीरो वन में कम लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो assembly language is that language in which write the alphanumeric code for the instructions और also return, uh, write the storage location of data. भी डाटा कहाँ है, कौन सा है, कहाँ पड़ा है, वो भी हमें साथ में लिखना पड़ता है, ठीक है। जैसे कोई इंस्ट्रक्शन देनी है, कोई पहला डाटा है तो एफ आर एस टी उसका कोड था, F R S T zero one ना लिख के हम एफ आर एस टी लिख सकते थे। सेकंड पे S C N D, A N S R, और एडिशन सब्ट्रैक्शन करने के लिए A double D add, English का word आ गया ऐड, ऐड लिखने से टेन, टेन लिखना है तो one zero one zero, A double D add one zero one zero, तो जीरो वन में था पर कुछ इंग्लिश के word बीच में ऐड हो गए, इनको निमोनिक्स कोड बोलते हैं हम, ठीक है। तो वो कुछ कोड आ गए थे हमारे, तो वो असेंबली लैंग्वेज थी जिसमें कुछ इंग्लिश के word यूज हो गए थे, ठीक है। असेंबली लैंग्वेज वा, वाज इंट्रोड्यूस इन 1952, उन्नीस सौ बावन के नियर अबाउट इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके बेनिफिट बताए गए हैं। बेनिफिट यही है कि ये बाइनरी लैंग्वेज से आसान है क्योंकि इसमें तो सारा कुछ जीरो वन में होता है, पर इसमें कुछ इंग्लिश के कोड आ गए, ठीक है। दूसरी बात इसमें कहता है कि इसमें स्टोरेज लोकेशन का हमें कुछ ध्यान रखना पड़ता है। इसमें इंग्लिश के word लिख के हम इससे इंग्लिश के word से स्टोरेज लोकेशन हम दे सकते हैं। तो ईजियर है एरर ढूंढना, ठीक है, एरर फाइंड आउट करना असेंबली लैंग्वेज का आसान as to as compare to binary language, क्योंकि बाइनरी में तो सारा कुछ ही जीरो वन में है, असेंबली में कुछ कोड आ गए, तो इसलिए असेंबली लैंग्वेज बेस्ट थी एज ए यूजर। क्लियर। उसके बाद आती है आपकी थर्ड लैंग्वेज कौन सी, high level language. High level language just like English language, ठीक है। इसमें high level language H L L is a programming language such as C language है, C प्लस प्लस है, फोर्ट्रान है, पास्कल है। High level they are closer to human language. Human language जैसे अपनी जो लैंग्वेज होती है हिंदी, इंग्लिश वगैरह, इन लैंग्वेज से क्लोजर होती हैं, उन लैंग्वेज से मैच करती हैं, जीरो वन नहीं होता ज़्यादा इनमें, ठीक है, होता ही नहीं, ठीक है। A high level language programming language is a programming language which high abstraction. इसमें हाई एब्स्ट्रैक्शन होती है कि हमें तो एक कोड लिखना है, उसके पीछे ही कोडिंग जो है अपना आप ही कैलकुलेट होता है, हमें तो मेन मेन चीज़ें लिखनी होती हैं, अंदर की वर्किंग हार्डवेयर लेवल की अपना आप ही हो जाती है, ठीक है। तो ये एब्स्ट्रैक्शन काफ़ी अच्छा, अच्छा होता है। ऐसा it may also natural language element, इसमें जो नेचुरल लैंग्वेज हम डेली रूटीन में यूज करते हैं उसके एलिमेंट ज़्यादा इसमें होते हैं ताकि हमारे लिए वो आसान रहे। क्लियर। तो ये लैंग्वेज कौन सी थी आपकी, high level language, total like English, ठीक है। तो computer में ये हाई लेवल भी है, लो भी है, पर बाइनरी और असेंबली लो में आती हैं, इन्हीं दोनों में computer काम, बाइनरी लैंग्वेज में computer काम करता है। पर हम असेंबली में देंगे तो असेंबली को चेंज कर लेता है किसमें, बाइनरी में। हाई में देंगे तो भी चेंज कर लेता है किसमें, बाइनरी में। काम उसको बाइनरी में करना होता है। तो computer में लैंग्वेज का क्वेश्चन आए तो दो है, हाई लो, लो में दो, बाइनरी और असेंबली। बाइनरी, बाइनरी में जीरो वन है सब कुछ, असेंबली में कुछ इंग्लिश के कोड भी हैं, but high level language total English या हमारी नेचुरल लैंग्वेज होती है उनसे बिल्कुल मैच करती है। उसके बाद एक कॉन्सेप्ट और है जो इसमें आता है, लैंग्वेज के साथ अटैच है, लैंग्वेज translator. जब हम हाई लेवल लैंग्वेज में डाटा लिखेंगे या असेंबली में लिखेंगे, काम तो उसको बाइनरी में ही करना है computer को, तो उसको वो ट्रांसलेट तो करेगा ना, ट्रांसलेट करेगा, फिर उसमें वर्किंग करेगा, फिर वापस ट्रांसलेट करके हमें आंसर दे देगा। ठीक है, तो computer में translator क्या होते हैं, translator सॉफ्टवेयर होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं जो computer में एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में डाटा को कन्वर्ट, कोड को कन्वर्ट करने में हेल्प करते हैं, उनको क्या बोलते हैं, translator. तीन बेसिक translator हैं आपके, कौन कौन से, compiler, interprtor, assembler. तो लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने के लिए computer में कितने translator हैं, तीन translator हैं, compiler, interprtor और assembler. ये क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं, देखिए एक इस फिगर के द्वारा मैं बताता हूं आपको। computer में आपको पता है कि बाइनरी लैंग्वेज में सारा काम होता है, ठीक है, बाइनरी में अगर हम हाई में डाटा देते हैं तो हाई को चेंज करता है बाइनरी में और बाइनरी को वापस हाई में। अगर हम असेंबली में डाटा देते हैं तो असेंबली को भी चेंज करता है किसमें, बाइनरी में, फिर वापस इसमें। तो मतलब इसको भी चेंज करना पड़ता है और इसको भी चेंज करना पड़ता है। अब हाई लेवल लैंग्वेज को बाइनरी में चेंज करना है तो सॉफ्टवेयर चाहिए, translator चाहिए, तो वो है compiler. तो compiler हाई को बाइनरी में चेंज करता है, लो लेवल में चेंज करता है। interprtor, दोनों translator हाई लेवल लैंग्वेज को बाइनरी में चेंज करने में सक्षम होते हैं। तो मीन compiler और interprtor जो हैं वो दो translator हैं जो हाई को बाइनरी में चेंज करते हैं। अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है अभी हम आगे बात करेंगे, इनकी डिटेल में जाएंगे। उसके बाद assembler जो है वो क्या काम आता है, असेंबली लैंग्वेज को अगर बाइनरी में चेंज करना है तो assembler चाहिए, नाम ही मैच कर रहा है। असेंबली को लो लेवल में, सॉरी बाइनरी में चेंज करना है तो क्या चाहिए, असेंबली को चेंज करने के लिए assembler, but high level language को बाइनरी में चेंज करने के लिए compiler और interprtor चाहिए। ठीक है, अब ये सब तीनों में डिफरेंस क्या है वो हम एक एक करके स्टडी करते हैं। सबसे पहले आता है आपका compiler. ठीक है, जो compiler translator है उसके बारे में बात करते हैं। compiler आपको पता है, अभी मैंने बताया कि हाई को बाइनरी में चेंज करता है, जैसा कि फिगर में दिखाया high level language as a input उसके compiler के पास जाएगा, compiler के पास हाई लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम जाएगा।
उसके बाद वो लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। Translate complete program at a time. Compiler क्या करता है, पूरा प्रोग्राम हम लिख के देंगे, उसको पूरा पूरा एक साथ चेंज करता है। कौन? compiler. interprtor भी चेंज करता है पर पूरा नहीं करता, एक एक स्टेटमेंट चेंज करता है। हमने पूरा प्रोग्राम लिखा, compiler को दिया, वो पूरा जीरो में बदल दिया। तो compiler change entire program at a time, high level language to low level language. But दूसरी बात करें interprtor की, तो वो क्या करेगा, एक लाइन लिख के एंटर दबाएंगे ना हम, उसी समय चेंज करेगा और एग्जीक्यूट भी करेगा। दूसरी लाइन लिखेंगे, चेंज करेगा, एग्जीक्यूट भी करेगा। मीन एक एक स्टेटमेंट बाय स्टेटमेंट चेंज करता है interprtor, compiler पूरा प्रोग्राम चेंज करता है। ये फर्क है compiler और interprtor में, पर चेंजिंग इनके बीच में है। हाई लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम एज इनपुट compiler को जाएगा, compiler उसको लो लेवल में बदल देगा। हाई लेवल लैंग्वेज का प्रोग्राम को सोर्स प्रोग्राम भी बोलते हैं, और बदलने के बाद जीरो वन में जब वो बदल जाता है तो उसको हम ऑब्जेक्ट प्रोग्राम भी बोलते हैं। और इस compiler की क्या फीचर है कि कंप्लीट प्रोग्राम को चेंज करेगा हाई टू लो में। ठीक है, तो ये इसकी बेसिक डेफिनेशन थी। Compiler is a system software that translate high level language mean source code to low level language mean object code. Compiler translate entire program, complete program of high level to low level. ठीक है, तो जो हाई लेवल का लैंग्वेज का जो कोड लिखा होता है उसको हम सोर्स कोड बोलते हैं। जब वो जीरो वन में, जीरो वन में बदल जाता है आफ्टर ट्रांसलेशन, तो वो ऑब्जेक्ट कोड कहलाएगा। ये भी ध्यान रखना, क्वेश्चन कई बार ऑब्जेक्ट टाइप आ जाते हैं। नेक्स्ट compiler के बाद interprtor. अगर हम interprtor की बात करें, ठीक है, interprtor भी आपका क्या है, हाई लेवल लैंग्वेज से क्या करेगा, इसमें आउटपुट जो है वो रिजल्ट ऑफ द स्टेटमेंट है, नो कि लो लेवल लैंग्वेज। क्योंकि interprtor क्या करेगा, एक स्टेटमेंट लेगा, चेंज करेगा, रिजल्ट निकाल देगा उसका। चेंज करना रिजल्ट निकालने में फर्क है। compiler सिर्फ चेंज करता है पूरा प्रोग्राम, interprtor एक स्टेटमेंट लेगा, चेंज करेगा, रिजल्ट निकल जाएगा। फिर दूसरी स्टेटमेंट लेगा, ट्रांसलेट करेगा, फिर उसका रिजल्ट निकाल देगा। तो interprtor को हाई लेवल लैंग्वेज का इनपुट जाएगा, but result of the statement इसकी आउटपुट आएगी। Translate one statement at a time, ये एक स्टेटमेंट ही चेंज करता है। कौन? interprtor. तो interpreter is a system software that translate high level language program to low level language. Interpreter translate one statement at a time, high level language to low level, but also execute it. Clear? Next, assembler. अब बात आ गई assembler की। ये असेंबली लैंग्वेज को चेंज करेगा। ठीक है, असेंबली लैंग्वेज का प्रोग्राम एज ए सोर्स प्रोग्राम जाएगा, assembler के पास एज इनपुट, और उसको वन बाई वन एक एक स्टेटमेंट ही चेंज करेगा assembler भी, और उसको लो लेवल लैंग्वेज में बदल देगा ऑब्जेक्ट प्रोग्राम के अंदर। तो ये assembler है, ठीक है। assembler की एक बात और बताता हूँ आपको, assembler एक स्टेटमेंट लेगा, चेंज करेगा पर एग्जीक्यूट नहीं करेगा, ये interprtor एग्जीक्यूट भी करता है। ये क्या करेगा, एक स्टेटमेंट लेगा, चेंज करेगा, अभी दूसरी लेगा, चेंज करेगा, इकट्ठी कर देगा, असेंबल कर देगा उनको, बाद में वो एग्जीक्यूट होती रहेंगी। तो असेंबल भी कर देता है लास्ट में। कौन? assembler. असेंबली लैंग्वेज को कन्वर्ट करके लो लेवल लैंग्वेज में एक एक करता है, ये ध्यान रखना है। Assembly, assembler is a system software that translates assembly language to low level language. Assembler translates one statement of assembly language program to low level language program and at last assemble all codes. मतलब एक एक करके चेंज करेगा पर लास्ट में इकट्ठी कर देगा। तो तीन translator हो गए, compiler, interpreter, assembler. Compiler interpreter high to binary but assembly को बाइनरी में चेंज करता है assembler. Compiler पूरा प्रोग्राम चेंज करता है, interprtor एक एक करता है, assembler एक एक करता है बट साथ में असेंबल कर लेता है लास्ट में, interprtor एग्जीक्यूट भी करता है। ये इनके बारे में डिफरेंस था, बेसिक बातें थी। Thanks you very much. आपको ये डाटा समझ में आया होगा, आप ज़रूर कमेंट करें और अपने channel the computer diary YouTube channel को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट डाटा लेके आएंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।